Hello बच्चों, तो आज हम next chapter, chapter number 4 पढ़ने जा रहे हैं, जो है chemical bonding and molecular structure. तो इसकी जो हमें molecules है, मॉलिक्यूल कैसे बनते हैं, तो इसका पता होना चाहिए होता क्या है मॉलिक्यूल पहले तो, ठीक है। हमें पता है कि जो atom है, atom, atoms does not exist, atoms does not exist in free state. Atom does not exist in free state. हमें पता है कि atom, अ, free state में एग्जिस्ट नहीं करते हैं, ठीक है, वो कंबाइंड फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं। जैसे हाइड्रोजन हमें H की फॉर्म में नहीं मिलेगा, ये H2 की फॉर्म में मिलेगा। O oxygen जो है वो O की फॉर्म में नहीं मिलेगा हमें, O2 की फॉर्म में मिलेगा, O3 की फॉर्म में मिलेगा, ठीक है। और फॉस्फोरस जो है वो P4 की फॉर्म में मिलेगा, ठीक है। इस तरह से हमें ये एलिमेंट कंबाइंड फॉर्म में मिलते हैं। तो इसको क्या बोलते हैं हम, मॉलिक्यूल बोलते हैं। अब मॉलिक्यूल कैसे बनते हैं, अ, सेम और, सेम और डिफरेंट एलिमेंट्स, सेम और different elements exist in, exist in one species, exist in one species having characteristics, properties, having characteristics, properties are called molecules. ठीक है, तो कैसे होगा, जैसे, अ, एग्जाम्पल में ले लेते हैं वाटर का मॉलिक्यूल, H और O, इसमें क्या है, डिफरेंट एलिमेंट हैं, सेम भी हो सकते हैं, जैसे हाइड्रोजन और हाइड्रोजन भी हो सकता है, ठीक है, ये भी मॉलिक्यूल ही बना रहे हैं। और हाइड्रोजन और ऑक्सीजन डिफरेंट एलिमेंट है। अब ये दोनों क्या करेंगे, combine करेंगे, एक स्पीसीज बन जाएगा जिसको हम वाटर मॉलिक्यूल बोलेंगे, और इसके कुछ ना कुछ जो है वो करेक्टरिस्टिक्स प्रॉपर्टीज होंगी, ठीक है। फिर है नेक्स्ट हमारा topic Kossel, Kossel Lewis, Kossel Lewis approach to chemical bonding, approach to chemical bonding, chemical bonding मतलब क्या है, why do atoms combine, why do atoms combine, ये atom क्यों combine करते हैं, और मॉलिक्यूल बनाते हैं। तो ऐसा क्यों होता है? तो हमें पता है जो नोबल गैसेस हैं, जो हमने पिछले चैप्टर में पढ़ा, क्या थी वो नोबल गैसेस? हाई हाई लीना हाई नी हाई हाई हीना ने औरंगजेब का एक्सरे रंगा। हीना ने औरंगजेब का एक्सरे रंगा। तो हमें पता है हीलियम का एटॉमिक नंबर होता है टू, नियॉन का एटॉमिक नंबर होता है टेन, ऑर्गोन का एटॉमिक नंबर होता है एटीन, क्रिप्टॉन का एटॉमिक नंबर होता है थर्टी सिक्स और जीनॉन का एटॉमिक नंबर होता है फिफ्टी फोर और रेंडोन, सॉरी, रेंडोन का एटॉमिक नंबर होता है एट्टी सिक्स। ठीक है, अब हमें अगर ये लर्न नहीं है ना तो हम भी ऐसे भी लर्न कर सकते हैं। टू में एट ऐड करेंगे तो टेन बन जाएगा, नियॉन की बन जाएगी। यहाँ एट ऐड करेंगे तो एटीन ऑर्गोन की एटॉमिक नंबर बन जाएगा और यहाँ पे एटीन तो क्रिप्टॉन का एटॉमिक नंबर बन जाएगा। इसमें फिर से एटीन ऐड करेंगे तो जीनॉन का एटॉमिक नंबर बन जाएगा और इसमें थर्टी टू ऐड करेंगे तो रेंडोन का एटॉमिक नंबर बन जाएगा और इसको हम मैजिक नंबर बोलते हैं। ठीक है, अच्छा ये भी हो गया। फिर हमें पता है कि जो ही, हीलियम है, हीलियम का एटॉमिक नंबर टू होता है और जो फर्स्ट शेल में है वो टू इलेक्ट्रॉन्स फिल किए जाते हैं। के शेल में दो ही इलेक्ट्रॉन फिल कर सकते हैं हम। फिर है हमारा नियॉन, नियॉन का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन पता है आपको तो लिख लेना आप। फर्स्ट शेल में टू इलेक्ट्रॉन और सेकंड शेल में एट इलेक्ट्रॉन, मतलब इसका ऑक्टेट कंप्लीट होता है। फिर ऑर्गोन, ऑर्गोन का electronic configuration two eight eight eighteen, मतलब थर्ड शेल में भी क्या आ जाएंगे, एट इलेक्ट्रॉन आ जाएंगे। तो ऐसे हम फील कर सकते हैं इसको एट एटीन और एट, ऐसे इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन फील हो जाएगी इसकी। ठीक है, जैसे कि हमें पता है जो नोबल गैसेस हैं, नोबल गैसेस क्या होती हैं, इनएक्टिव होती हैं और स्टेबल होती हैं। तो लिख लो ये noble gases, noble gases are inactive और स्टेबल। ठीक है, नोबल गैसेस क्या होती है, इनएक्टिव होती हैं और स्टेबल होती हैं, क्योंकि इसके आउटरमोस्ट शेल में क्या होते हैं, देखो आप आउटरमोस्ट शेल में कितने इलेक्ट्रॉन है, एट इलेक्ट्रॉन है। ठीक है, they have eight electron. क्यों स्टेबल है, because they have eight electrons, they have eight electrons in the outermost shell, in the outermost shell, जिसको हम क्या बोलते हैं, एट इलेक्ट्रॉन कंप्लीट हो तो उसको ऑक्टेट बोलते हैं, और टू इलेक्ट्रॉन अगर कंप्लीट हो तो उसको क्या बोलते हैं, डुप्लेट बोलते हैं। इन केस ऑफ हीलियम, ठीक है, कॉल्ड डुप्लेट, डुप्लेट, ठीक है, ये लग गया पता। देखो हीलियम के केस में देखो यहाँ पे क्या बन रहा था, डुप्लेट बन रहा था, और जितने भी नियॉन से लेके रेडॉन तक जितने भी हमारे एलिमेंट हैं तो उसमें क्या बन रहा था, ऑक्टेट कंप्लीट बन रहा था। मतलब स-, एट एट इलेक्ट्रॉन, आउटरमोस्ट शेल में कितने कितने इलेक्ट्रॉन थे, एट इलेक्ट्रॉन थे। अब अगर यहाँ पे एट इलेक्ट्रॉन ना होकर सेवन इलेक्ट्रॉन हो तो क्या होगा, तो वो केमिकली रिएक्टिव होंगे। जैसे हमने क्लोरीन का केस देखा था तो क्लोरीन में, अ, क्लोरीन का एटॉमिक नंबर होता है two eight seven, outermost shell में सेवन इलेक्ट्रॉन है, तो ये क्या करेगा, बाहर से एक इलेक्ट्रॉन ऐड करेगा और टू एट एट मतलब स्टेबल बनने की कोशिश करेगा। आर्गन, आर्गन की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होती है एटीन, ठीक है। तो क्या लिखेंगे इसमें, the number of electrons, number of electrons in the outermost shell, in the outermost shell is less than eight, less than eight and hence, and hence they are chemically reactive, they are chemically reactive, ठीक है। नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन अगर आउटर मोस्ट शेल में एट से कम होंगे तो वो क्या होगा, केमिकली रिएक्टिव होगा, जैसे हमने क्लोरीन का केस देखा। अब इसमें आ जाता है octet rule, ये पूछ लिया जाता है पेपर में कि डिफाइंड octet rule, तो आपको पता होना चाहिए octet rule क्या होता है। Octet rule, octet rule, the number, the atoms of different element, the atoms of different elements, the atoms of different elements take part, take part in chemical, Chemical combination, chemical combination in order to complete, in order to complete their octet, complete their octet or duplet, octet or duplet in some cases, in some cases such as hydrogen, lithium, beryllium, etc. ठीक है, atoms of different element take part in chemical combination in order to complete their octet or duplet in some cases such as hydrogen, lithium, beryllium, etc. Different element होते हैं तो डिफरेंट एलिमेंट में जो केमिकली जो combine होते हैं तो वो क्या करते हैं, अपना ऑक्टेट कंप्लीट करने की कोशिश करते हैं या अपना डुप्लेट, अ, कंप्लीट करने की कोशिश करते हैं। जैसे हाइड्रोजन, हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर होता है वन। अब ये क्या करेगा, यहाँ से एक इलेक्ट्रॉन लेगा और अपना ऑक-, वो ऑक्टेट पूरा कर लेगा, मतलब डुप्लेट पूरा कर लेगा, दो इलेक्ट्रॉन पूरे कर लेंगे। और लिथियम, लिथियम का एटॉमिक नंबर होता है थ्री, तो ये क्या करेगा, one S two, two S one, यहाँ पे क्या है, एक इलेक्ट्रॉन की कमी है तो ये एक इलेक्ट्रॉन लेगा और ये क्या बन जाएगा, बेरिलियम की तरह। बेरिलियम क्या है, स्टेबल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। ठीक है, तो इस तरह से ये क्या करते हैं, अ, अपना ऑक्टेट या डुप्लेट कंप्लीट करने की कोशिश करते हैं। ठीक है, और अगर नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन, जैसे क्लोरीन के केस में एटॉमिक नंबर सेवनटीन होता है क्लोरीन का, टू एट सेवन, मतलब आउटर मोस्ट शेल में एक इलेक्ट्रॉन है तो ये क्या होगा, केमिकली रिएक्टिव होगा, क्योंकि इसको एक इलेक्ट्रॉन चाहिए तो ये एकदम से क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट कर लेगा। और टू एट एट जो कि आर्गन की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होती है जो कि स्टेबल है, तो ये क्या बनने की कोशिश करता है, टू एट एट, मतलब आर्गन की, की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बनाने की कोशिश करता है। तो, तो इसमें क्या लिख सकते हैं, number of electrons, number of electrons in the outermost, in the outermost shell, in the outermost shell is less than eight, is less than eight, is less than eight and they are chemically reactive, and they are chemically, chemically reactive. ठीक है, फिर है थोड़ा सा इसमें ये भी कर लेते हैं, क्या है ये, ये आपने पिछली क्लासेस में भी पढ़ा होगा। लेविस डॉट या लेविस सिंबल जिसको बोलते हैं Lewi's symbols. Lewi's symbols जैसे हमें पता है लिथियम, लिथियम का एटॉमिक नंबर होता है थ्री, ठीक है। तो फर्स्ट शेल में टू इलेक्ट्रॉन और सेकंड शेल में एक इलेक्ट्रॉन। तो लिथियम का लेविस डॉट स्ट्रक्चर लिखना है तो क्या लिखेंगे, लिथियम के ऊपर एक डॉट लगा देंगे। फिर बेरिलियम, बेरिलियम का एटॉमिक नंबर होता है टू और इलेक्ट्रॉनिक फर्स्ट शेल में टू इलेक्ट्रॉन और सेकंड शेल में भी टू इलेक्ट्रॉन, मतलब जो बेरिलियम है, बेरिलियम का वैलेंस इलेक्ट्रॉन क्या आया टू, तो यहाँ पे ये डॉट लगा देंगे टू डॉट। जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन है वो ही क्या है, ये लेविस सिंबल बनेंगे यहाँ पे। फिर है बेरिलियम के बाद, बेरिलियम के बाद आ गया boron, atomic number five, first shell में टू इलेक्ट्रॉन और सेकंड शेल में थ्री इलेक्ट्रॉन, तो ये वैलेंस इलेक्ट्रॉन बोरोन के कितने आए थ्री, तो बोरोन के वन टू थ्री ऐसे वैलेंस इलेक्ट्रॉन आ जाएँगे, ठीक है। फिर है कार्बन, एटॉमिक नंबर सिक्स, टू और फोर, ठीक है। तो कार्बन का एटॉमिक नंबर फोर मतलब वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने आए फोर, तो यहाँ पे फोर लगा देंगे। वैसे ही कार्बन के बाद एटॉमिक नंबर सेवन नाइट्रोजन का होता है टू और फाइव, तो नाइट्रोजन के आउटर मोस्ट शेल में कितने इलेक्ट्रॉन हैं, मतलब बैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने हैं वन टू थ्री फोर और ये फाइव, ठीक है। फिर ऑक्सीजन, ऑक्सीजन का एटॉमिक नंबर होता है सिक्स, टू और सिक्स, मतलब आउटर मोस्ट शेल में वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने हैं सिक्स, तो यहाँ पे लगा देंगे one two three four five six, ठीक है। फिर आ गया फ्लोरीन, फ्लोरीन का एटॉमिक नंबर होता है नाइन, टू और सेवन, तो फ्लोरीन का अगर हमने लेविस डॉट स्ट्रक्चर लिखना है तो कैसे लिखेंगे one two three four five six और ये सेवन। फिर है नियॉन, नियॉन का एटॉमिक नंबर होता है टेन, टू और एट। नियॉन कितने डॉट लगेंगे आउटर मोस्ट शेल, मतलब बैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने हैं eight, one two three four five six seven eight, ठीक है। I hope आपको ये समझ आया होगा। अगर समझ आया तो प्लीज़ चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।